प्रश्न कुंडली क्या होती है, इसको कब अप्लाई करना चाहिए, इसका हमारे जीवन में क्या महत्व होता है, ये मैं आपको बता रहा हूं। जब किसी का अपना actual date of birth, time of birth और बर्थ प्लेस का नहीं पता होता, या आप कहीं ऐसी जगह पे फंस गए हैं जहां पर आपसे किसी ने एक प्रश्न पूछा कि बताओ मेरा मकान कब बनेगा, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं होती उसका date of birth, time of birth पूछने की। आप सीधा जिस समय उसने प्रश्न पूछा उस समय का डेट, टाइम, ईयर आप और बर्थ प्लेस डाल करके कुंडली देख लीजिए और उसकी जन्म कुंडली का चौथा भाव देख लीजिए, ग्यारहवां भाव देख लीजिए और दूसरा भाव देख लीजिए और छठा देख लीजिए। इन भावों को देख करके आप तुरंत प्रिडिक्शन कर सकते हैं कि आपका मकान कब बनेगा। अब मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता देता हूं। देखिए, मैंने एक ये कुंडली बनाई है, इस जन्म कुंडली के अंदर चंद्रमा चौथे भाव के अंदर बैठे हुए हैं। तो जब भी व्यक्ति के ऊपर चंद्रमा की अंतर्दशा आएगी या महादशा आएगी, तब व्यक्ति को मकान बनाने से संबंधित सुख की प्राप्ति होगी। ठीक है, क्योंकि चंद्रमा चौथे भाव में बैठे हैं, तो आप ये आंसर कर सकते हैं। इसके अलावा आप ऐसे भी देख सकते हैं कि जब भी चंद्रमा से संबंधित आप उपाय करेंगे तो आपको मकान से संबंधित सुख की प्राप्ति होगी। आप ऐसे भी इस व्यक्ति को आंसर दे सकते हैं। लेकिन यदि उन्होंने टाइम फ्रेम पूछा है कि मेरा अपना मकान कब बनेगा, तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं, यदि जन्म कुंडली के चौथे भाव में शुभ ग्रह बैठे हो, जिसमें कहा जाता है चंद्रमा, सूर्य, मंगल और बृहस्पति, तो मकान बनने के आने वाले छह महीने में आपको मकान से संबंधित सुख की प्राप्ति हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर यदि शनि का समय आ जाए तो आप उसे साल डेढ़ साल का समय बता सकते हैं, क्योंकि शनि सबसे स्लोएस्ट प्लैनेट है। तो ऐसी कंडीशन पे आप उनको कह सकते हैं कि भाई मकान तो बनाना, लेकिन बहुत धैर्य के साथ बनाना और आप चिंता मत करो, आपका मकान बन जाएगा। क्लियर? इस प्रकार से हम प्रश्न कुंडली को समझते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूं, इसका जो वैलिडिटी पावर होती है ये छः महीने या तीन महीने की पावर होती है इस क्वेश्चन आंसर के। और इस क्वेश्चन का आंसर तब बिल्कुल रिफ्यूज हो जाता है, तब वो बिल्कुल नेग्लेक्ट हो जाता है जब वो व्यक्ति जगह जगह सभी से यह पूछता रहे कि बताओ मेरा मकान कब बनेगा, क्योंकि सब लोग अपनी अपनी अलग अलग टाइम की प्रश्न कुंडली बनाएंगे और अलग अलग आंसर देंगे, तो उसको कभी भी सही आंसर नहीं मिलेगा। इसीलिए एक टाइम पर एक ही व्यक्ति से प्रश्न पूछा जाए और सही समय आने का इंतजार किया जाए। ना बने तो आपको उससे संबंधित उपाय जरूर कर लेने चाहिए। एक्चुअल में आपका date of birth, time of birth और बर्थ प्लेस जो काम करता है वो प्रश्न कुंडली पूरा काम नहीं करती, इसीलिए प्रश्न कुंडली सिर्फ एक प्रश्न तक ही आधारित रह जाती है।
होप आपको प्रश्न कुंडली से संबंधित सारी बातें समझ आ गई होंगी। अब एक बात और आपको अच्छे से बता देता हूं, पी ए सी ई यानी P for Patiala, A for America, C for Calcutta और ई फॉर इंग्लैंड, यानी कि ये चार लेटर हैं पी ए सी ई। किसी भी व्यक्ति की जन्म कुंडली देखने के लिए आपको पी ए सी का फॉर्मूला पता होना बहुत जरूरी होता है। अब ये क्या फॉर्मूला है भाई, ये कहां से आ गया, मैं आपको बताता हूं। पी का मतलब हो जाता है प्लैनेट, ए का मतलब हो जाता है एस्पेक्ट, सी का मतलब हो जाता है कंजक्शन और ई का मतलब हो जाता है एक्सचेंज। जब भी कोई व्यक्ति प्रश्न पूछे, फिर चाहे वो प्रश्न कुंडली का हो या फिर आपकी उसकी अपनी जन्म कुंडली से संबंधित हो, तो प्लैनेट को देखें, एस्पेक्ट्स को देखें, कंजक्शंस को देखें और एक्सचेंज को देखें। अब एक्सचेंज का मतलब मैंने पीछे बताया था कि राशि परिवर्तन योग क्या होते हैं, तो उसी को एक्सचेंज योग कहा जाता है। तो आप उसको भी ठीक से जरूर समझ लीजिए और वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि बहुत काम की और बारीक चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा। अपॉइंटमेंट्स के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फ़ोन Numbers दिए हैं, आप उन पर कॉल करके अपना अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं और आप मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं।